का इंक्वाईरी था इसलिए मैंने बेजा था तो मैं आपको ये पूछना चाहती हो कि आप अभी 12 है या आपने बीपीटी कम्प्रीट कर लिया है एक्चुली डिप्लोमा है बीपीटी तो दोनों तरह से मैं इंक्वाईरी करना चाहता था कि कैसे हो सकता है कि आपको अगर आप डिप्लोमा होल्डर हैं तो आप पहले बाचलर करेंगे ठीक है हमारे पास जो प्रोग्राम है वो करके आप अपना अपना आप का रेजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं तो आप अपने खुद की प्रैक्टिस भी डाल सकते हैं कोई शुनी होगा आपको कभी यह UGC Approved Programs हैं तो कर मैं आपको इसके mail देज दूंगी और कापी स्टूडेंट्स हैं जिद्नोंने कम्टीट कर रहे हैं अभी कहर किया भी है हमारे से तो मैं सैंपल कॉपी दी आपको बेज दूंगी ठीक है तो मैं एक्जाम कब रहेगी उसका कब देने आना पड़ेगा व तो यह उस मोड में होता है मैं आपको पूरा डीटेल्स मेल पर दा दूंगी आप समझ जाएंगे ठीक है और यह फिर यह जो MPT होता है ठीक है तो उसमें दो एडमिशन बाद में मिलेगा ना करेंगे उसके बाद MPT होगा आपका ठीक हमारे जो प्रोग्राम से एक चीज़ है मैं आपको जो सारे लीगल डॉकुमेंस लेजूंगी आप अपना खुद का आयपी का जो रेजिस्ट्रेशन होता है लाइस मेंबर्शिप लेके आप अपनी प्रेक्टिस भी कर सकते हैं यह यह 100% ही 1000% accurate है तो मैं आपका वो कॉलेज लिस्ट में है आयपी के नहीं सर अपनी आपी का रोन चेंज हुआ है आपका जबी चार साल कंप्रेट होगा आपका जो इंटर्शिप लेटर होगा वो दो कॉपी स्कुल होस्पितल से निकालने होंगे आपको इंटर्शिप करना ह होगा 6 मैने का वो एक कॉपी आप हमारी युनिवर्स्टी को देंगे और एक कॉपी जो उसका जेरोक्त है आप आयपी में समिट करेंगे एक सेट ऑफ दॉक्यमेंट वाँ पे देंगे अब क्या होता है कि हम तो पूरे बच्चे का रिजल्ट ऑन लाइन दखते हैं तो आप यह मिल जाएगा नैं लोहगों कं लोहां कि प्रमा परना ने कर देंगे ना कैसा की आया तो नहीं देंगे लेकिन यहापका क्या है मादू में आपका ये रेगुलर से रेगुलर डिक्रिया है लेकिन आपका जो मोड ऑफ स्टडीज है वो एक्टरनल मोर में आप पढ़ रहे हैं ऑनलाइन मोर में तो आप उनमें माक्षिट का भी अगर वाट्टप में तो आपको कुछ डिग्लिस में पॉपश कर दो का लेकिन का यंशल में भी हो जाएगा तो ठीक है चलो चलेगा मैं अबरी अधिगन है एकुरेत एं इसमिलह को फिरस में पैरने वाले हैं तो अभी क्या किया अर्यूश वालों ने हमारा बाचलर सिम लोगा ने चार सल का और छे महिने का इंटर्शच में उत को इंवलोग एंपटी कंफर्म किया, इसमे आपको कोई प्रॉब्डम नियागी, इसलिए इन डिकल्प्रोग्राम में Okay, okay, समझ गया Okay, okay, sir. Okay, bye. Thank you.